गुड मॉर्निंग बेटा, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम ईवीएस का पाठ नंबर चार पढ़ेंगे। चले साथ साथ एक कहानी के तौर पे मैं आपको ये समझा रही हूँ। गौरव। गौरव और नीरज दो दोस्त हैं। गौरव ने बताया, मेरे दादाजी और दादी जी गाँव से आ रहे हैं। तो गौरव ने बताया, मेरे दादाजी जब भी आते हैं, वो मुझे रात को कहानी सुनाते हैं और दादाजी बहुत अच्छी दरी बनाते हैं। लेकिन मेरे दादाजी की नज़र भी कमज़ोर हो गई और घुटनों में भी दर्द। अब आप बताइए, नज़र भी कमज़ोर, घुटनों में दर्द, आपने पढ़ा है ना हमारे सहायक, वो डॉक्टर के पास जाएँगे या बढ़ई के पास जाएँगे? बोलो बोलो, डॉक्टर के पास जाएँगे। उसके बाद नीरज ने भी बताया कि मेरे नाना जी के कान में दर्द है। कल मम्मी बता रही थी, उनको भी डॉक्टर के ही पास लेके गए हैं। इसका मतलब जो बीमार होता है वो कहाँ जाएगा? डॉक्टर के पास। गाँव से दादाजी आ गए। दादाजी ने बताया, पड़ोस में जो अनीता है वो अब उसको पोलियो हुआ था बचपन में। क्या होता है बेटा पोलियो? पोलियो एक ऐसी बीमारी है जिसमें हमारे शरीर का कोई अंग काम नहीं करता। जैसे किसी का हाथ काम नहीं करता, किसी का पैर काम नहीं करता, कुछ बच्चे चल नहीं सकते, तो उनको क्या होता है? पोलियो। याद है ना स्कूल में पोलियो ड्रॉप्स पिलाने आते हैं। तो अनीता व्हील चेयर पर जाती है स्कूल। फिर उन्होंने बताया गौरव ने कि मेरी क्लास में पवन है, वो देख नहीं सकता, तो उसके लिए हमारे स्कूल में उसे ब्रेल लिपि से पढ़ाते हैं। क्या होती है ये ब्रेल लिपि? कागज पर मोटे मोटे बिंदु होते हैं उकरे हुए, वो उनको टच करते हैं और टच करके वो बच्चे बताते हैं ये ए है या बी। इस तरह से हमने देखा हमारे पास आसपास कुछ ऐसे बच्चे हैं जो देख नहीं सकते, चल नहीं सकते, तो ऐसा थोड़ी हम उनको घरों में बंद कर देंगे। हम उनको स्कूल भी लाएंगे, पढ़ाएंगे भी और वो हमारे साथ साथ चलेंगे। सिर्फ हम उन्हें मदद करेंगे। वो भी हमारे दोस्त हैं, वो भी हमारे समाज का हिस्सा हैं। तो हमने देखा कि चल नहीं सकता तो व्हील चेयर से, देख नहीं सकता तो ब्रेल लिपि से, तो हम मदद करेंगे ना। यही था हमारा चैप्टर चार। Thank you बेटा।